इगनू की तरफ से December 2023 डूम एग्जामिनेशन रिजल्ट एक बर फिर से अबडेट कर दिया गया है आज 8 फेबरी के दिन और ऐसे बहुत से स्टूरिंट है जिनका रिजल्ट आज के दिन अबडेट किया गया है बहुत ही बिग अबडेट इगनू की तरफ से रिजल्ट की सबाएगी 31 जयनवरी के बाद आज 8 फेबरी के दिन आपका रिजल्ट अबडेट हुआ है इस gap में जितना भी रिजल्ट है आप सभी का अबडेट हुआ है वो पबडेट हो चुका है यहाँ पर आप अपना enrolment नमबर टाइप करेंगे और अपना रिजल्ट चेक कर सकते है so friends कुछ students का result मैंने चेक किया है जो मैं आप सभी की सामने open करने वाली हूँ so आप भी देख सकते हैं और आप भी उन course course के result चेक कर सकते हैं so friends यहाँ पर आप देख सकते हैं BAEGH program के student है और इनका result जो है वो 3rd of February के दिन update किया गया है दो result 3rd of February के दिन update किया गया है जिसे आज ही portal पर publish किया गया है so friends यहाँ पर भी आप देख सकते हो BAEGH के ये student है इनका भी 3rd of February के दिन result update हुआ है जो आज ही के दिन website पर publish किया गया है और friends जो ये student है ये भी BAEGH के student है और इनका जो result है वो भी 3rd of February के दिन update हुआ है जो आजी के दिन website पर publish किया गया है तो ऐसे बहुत से student है friends जिनके result बीच में update हुए है और आजी के दिन 8th of February के दिन publish किये गए है इगनू की तरफ से friends इगनू की तरफ से daily update नहीं आ रहा है result का आपका जो result update है वो after 7 days, 10 days update किया जा रहा है जिसमें बहुत से course codes का result एक साथ publish किया जा रहा है तो अगर आपने result अभी तक चेक नहीं किया तो आप अपने result जरूर चेक करें और friends हो सकता है जब आप अपने result चेक करें तब आपको enrollment number not found या result या to be declared ही लिखाओ और नजर आए तो आपको बिल्कुल भी निराश नहीं होना friends आपको next update का wait करना है जैसे ही इगनू की तरफ से next update आएगी हम आपको channel पर जरूर notify करेंगे तो आप channel के साथ जरूर बने रहें और अगर आप अपने result से ना खुश है तो friends इगनू की तरफ से आपको evaluation का portal open करके दे दिया गया है आप अपने लिए evaluation apply कर सकते हैं आपको evaluation किस तरह से apply करना है अगर आप नहीं जानते तो ये वीडियो देख सकते हैं इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको step by step दी गई है so thank you for watching the video till end see you soon in the next video